madhya Pradesh में चाहे स्कूल के शिक्षक हो या कॉलेज में पढ़ाने वाले अतिथि विद्वान, सभी किसी न किसी परेशानी से जूझ रहे हैं। कोई जॉइनिंग न मिलने से परेशान है तो किसी को सैलरी ही नहीं मिल रही है। मामला जुड़ा है मध्य प्रदेश में उच्च और तकनीकी शिक्षा से जुड़े अतिथि विद्वान से। आलम ये है कि इन अतिथि विद्वानों को फिक्स सैलरी तक नहीं दी जा रही है। कॉलेजों में नया सेशन शुरू हो चुका है, लेकिन अभी भी इन अतिथि विद्वानों को दिन के हिसाब से ही पैसे दिए जा रहे हैं। आपको बता दें कि अतिथि विद्वानों को मौजूदा समय में 2000 रुपये रोज के हिसाब से पेमेंट किया जा रहा है। ऐसे में हर महीने कम से कम अतिथि विद्वानों की सैलरी 44,000 रुपये के आसपास बनती है। लेकिन इन अतिथि विद्वानों की मांग है कि उन्हें हर महीने एक फिक्स पेमेंट मिलना चाहिए। अतिथि विद्वानों का आरोप है कि कई बार उन्हें छुट्टी वाले दिन भी कॉलेज बुलाया जाता है, लेकिन उसका पेमेंट नहीं किया जाता है। हाल ही में जन्माष्टमी का जिक्र करते हुए ये अतिथि शिक्षक कहते हैं कि उन्हें जन्माष्टमी पर कॉलेज तो बुला लिया, लेकिन उसका पेमेंट नहीं किया गया। अतिथि विद्वान महासंघ का कहना है कि अतिथि विद्वानों को पढ़ाई के अलावा दूसरे कामों में भी कई बार लगा दिया जाता है और उनके काम करने के घंटे भी ज्यादा होते हैं। ऐसे में लंबे समय से फिक्स सैलरी की मांग की जा रही है, लेकिन कोई उनकी बात सुनने को तैयार नहीं है।
Latest, इन्वेस्टिगेटिव और इन डेप्थ खबरें देखने के लिए ज्वाइन कीजिए the sootr का व्हाट्सएप चैनल, सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल, लाइक कीजिए फेसबुक पेज और पढ़ते रहिए वेबसाइट www.thesootr.com।